Hello friends, मेरे रोज़ ग्लो चैनल में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आजकल आप कईयों लोगों के मुंह से सुनते होंगे कि Vitamin -c का सीरम ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, अपनी स्किन केयर में इसे ज़रूर ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये बात बिल्कुल सच्ची है। आपकी स्किन को अगर टाइटनिंग, ब्राइटनिंग चाहिए, लाइटनिंग चाहिए, आपकी स्किन पे अगर आपको एक ब्यूटीफुल सा ग्लो चाहिए, एक flawless स्किन चाहिए आपको, तो आपको Vitamin -c का सीरम ज़रूर ज़रूर अपनी स्किन केयर में शामिल करना चाहिए। और अगर घर का बना हुआ Vitamin -c serum हो, जिसे हमने अपने हाथों से बनाया हो, जिसमें हमें पता हो कि हमने क्या-क्या ऐड किया है, तो बात ही कमाल की है फ्रेंड्स। तो आज एक ऐसा ही Vitamin -c serum मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसे अगर आप रेगुलरली यूज़ करते हैं तो आपकी fine lines, wrinkles, dark spots, dark circles धीरे-धीरे करके रिड्यूस होना शुरू हो जाएंगे। आपके चेहरे पे आएगा एक ब्यूटीफुल ग्लो और शाइन, आपकी स्किन टाइटन, ब्राइटन और लाइटन हो जाएगी। जी हाँ, तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको वो सीरम दिखाती हूँ। तो ये है वो बेहतरीन सा सीरम जिसे हमने बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से घर ही में तैयार किया है। कुछ इस तरीके की इसकी लिक्विडी कंसिस्टेंसी है, आप देख रहे हैं, बिल्कुल लिक्विड है ये। और जब हम इसको इस तरीके से अपनी स्किन पे मलेंगे, थोड़ा सा फाइव टेन मिनट्स ही आप इसको मलेंगे तो ये पूरी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगा और आपकी स्किन पे छोड़ जाएगा एक ब्यूटीफुल सी शाइन। साथ ही साथ आपको कोई चिपचिप, कोई ग्रीसीनेस नहीं होने वाली, आपकी स्किन इससे बहुत अच्छे से हाइड्रेट होने वाली है। और आप इसको दिन में दो बार, तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि किस तरीके से हमने ये Vitamin -c serum बनाया, क्या-क्या यूज़ किया, सारी डिटेल्स मैं आगे आपके साथ वीडियो में शेयर करती हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, इस सीरम को बनाने के लिए हम ले रहे हैं दो आंवला, फ्रेश आंवला हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं, वॉश करके कट कर लिए हैं। साथ ही हमने एक आलू भी कट कर लिया है छोटे टुकड़ों में। और इन दोनों चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। साथ ही डाल देंगे आधा नींबू। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता तो आधे की जगह आप आठ से दस बूंदे नींबू की ऐड कर सकते हैं, पर नींबू ऐड ज़रूर करिएगा। और दो से तीन टेबल स्पून के करीब हम इसमें गुलाब जल ऐड करेंगे। और इन सारी चीज़ों को मिक्सी में चला के एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम इसमें से इसका सारा जूस एक्सट्रैक्ट कर लेंगे जिसका कि हमने सीरम बनाना है। अब यहाँ देखिए जूस हमने निकाल लिया है। अब इसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे विटामिन ई के तीन कैप्सूल्स। एक एक करके आपको ऐड करने हैं इसमें। साथ ही हम इसमें ऐड करने वाले हैं यहाँ पे ग्लिसरीन। अब देखिए कई लोग ऐसे हैं जिनके बहुत ज़्यादा एक्ने पिंपल्स होते हैं, उन्हें ग्लिसरीन सूट नहीं करती। तो फ्रेंड्स आप ग्लिसरीन को स्किप कर सकते हैं।
और ग्लिसरीन ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे आमंड ऑयल। अब आपके पास आमंड ऑयल नहीं है तो आप इसमें ऑलिव ऑयल ऐड कर लीजिए, पर प्लीज़ कोकोनट ऑयल मत ऐड करिएगा क्योंकि वो जम जाएगा और फिर सीरम आप लगा नहीं पाएंगे, ठीक तरीके से यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे आमंड ऑयल या ऑप्शन में ऑलिव ऑयल ऐड कर सकते हैं, जो ना जमने वाले ऑयल हों वो ही आप इसमें ऐड करें। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसे किसी कांच के कंटेनर में ट्वेंटी डेज़ के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं। आप बाहर भी इसे रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होएगा। बड़े आराम से मॉर्निंग इवनिंग आप इसका इस्तेमाल करिए, इसके ब्यूटीफुल रिजल्ट्स हैं।
हाँ, आपने यहाँ पे आंवला, आलू और नींबू का रस, तीन मेन इंग्रेडिएंट्स हैं जिन्हें मिला करके हमने ये सीरम तैयार किया। साथ ही इसमें हमने ऐड किया है आमंड ऑयल और विटामिन ई के कैप्सूल्स। ये सारी चीज़ें मिल करके एक बढ़िया सा सीरम आपके लिए तैयार करेंगी और आप जब इसे रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आप खुद पाएंगे कि आपकी स्किन पे वो हाइड्रेशन के साथ साथ वो ब्यूटीफुल ग्लो आ रहा है जो आपको चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो लगी होगी आप लोगों को बहुत बहुत अच्छी, और ये अमेजिंग सा सीरम आप अपने घर में बनाएंगे, यूज करेंगे और अपनी व्यूज करेंगे मेरे साथ शेयर, साथ ही साथ करेंगे मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियोस को भी लाइक करेंगे। Take care, bye bye.